Hello friends, welcome once again to Health Made Easy और मैं हूं डॉक्टर नीरज। फ्रेंड्स, बहुत सारे पेशेंट्स अक्सर ये पूछते हैं कि सर हमारी बोन्स में पेन रहता है और जब हमने बोन डेंसिटी का टेस्ट करवाया तो उसमें भी हमारी बोन्स में वीकनेस आई है, तो क्या हम ऐसा कर सकते हैं जिससे कि हम अपनी बोन्स की स्ट्रेंथ को वापस गेन कर सकें और डेंसिटी को भी इम्प्रूव कर सकें। बोन डेंसिटी के बारे में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि बोन डेंसिटी को हम इम्प्रूव कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमारी बॉडी का एक प्रिंसिपल होता है कि यंग एज में बोन्स ग्रो करती हैं और ओल्ड एज में बोन्स श्रिंक होना शुरू हो जाती है, जो कि 40 इयर्स के बाद में होना स्टार्ट हो जाता है। किसी भी तरीके से बोन्स को रीग्रो नहीं किया जा सकता है। हम जो कर सकते हैं वो ये है कि हम हमारी बोन्स की डेंसिटी को और बोन्स की गर्थ को, यानी कि बोन की जो मोटाई है, हम उसको प्रिवेंट कर सकते हैं। और प्रिवेंट करने के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट दो तीन चीज़ें होती हैं जो कि मैं आज आपको बता रहा हूँ। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट ये होता है कि आप अपनी डाइट में विटामिन डी वाले सब्सटेंसेस ज़्यादा लें। इसके अलावा बोन्स की health के लिए उनको रेगुलर एक्सरसाइज की रिक्वायरमेंट होती है। जब हमारी बोन्स के ऊपर प्रेशर पड़ता है या वेट आता है तो हमारी बोन अपने आप को ग्रो करती है। तो बोन की रेगुलर ग्रोथ के लिए ये इंपॉर्टेंट होता है कि हम स्ट्रेंथ ट्रेनिंग या वेट ट्रेनिंग वाली एक्सरसाइजेस भी अपने रेगुलर शेड्यूल में ऐड करके रखें, ताकि बोन्स आगे चलकर श्रिंक होकर थिन ना हो जाए, क्योंकि बाद में इनको ग्रो नहीं किया जा सकता। आपने ऑब्जर्व भी किया होगा कि ओल्ड एज के जो पर्सन्स होते हैं उनकी बोन्स श्रिंक होकर पतली हो जाती हैं और बाद में इनको किसी भी तरीके से ग्रो नहीं किया जा सकता। इसलिए इम्पॉर्टेंट फैक्ट ये है कि हम हमारी बोन्स की स्ट्रेंथ को और बोन्स की डेंसिटी को प्रिजर्व कर सकते हैं, जो जो कि मैंने आपको जैसा अभी बताया कि जिसे हम अपनी डाइट और रेगुलर एक्सरसाइज से प्रिवेंट कर सकते हैं। इसलिए आपको जब भी अपनी बोन्स में पेन होना स्टार्ट होता है या आपकी रिपोर्ट्स में जैसे ही बोन डेंसिटी रिड्यूस होने के साइंस आते हैं, उसी समय से आप इसके ऊपर ध्यान देना शुरू करें, ताकि आगे चलकर आपको बोन डेंसिटी से रिलेटेड और बोन्स के वीकनेस से रिलेटेड प्रॉब्लम्स ना आए, क्योंकि ये वीकनेस आगे चलकर बोन्स में हेयर लाइन क्रैक होने के लिए रेस्पॉन्सिबल होती हैं। तो आप भी इस चीज़ को ज़रूर ध्यान रखें। बहुत सारे पेशेंट इसके बारे में पूछ रहे थे, इसलिए मुझे ये लगा कि आपको भी इसके बारे में ज़रूर पता होना चाहिए, इसलिए आज के इस वीडियो में मैंने आपको इस फैक्ट से रूबरू करवाया। सो फ्रेंड्स, ये तो था आज का हेल्थ अपडेट। आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करें ताकि उन लोगों की भी नॉलेज इंप्रूव हो सके। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर दें और बेल बटन को याद से प्रेस कर दें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन रेगुलरली मिलता रहे। मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी अपना बहुत ध्यान रखें। Good bye.